हाय एवरीवन, मैं वर्तिका। आज इस वीडियो में आप लोगों को surbhi jyoti naagin 3 सीरियल से इंस्पायर्ड मेकअप लुक करके दिखाने वाली हूँ। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक इंस्पायर्ड मेकअप है। मैंने उसके मेकअप से इंस्पिरेशन लेकर के ये वाला मेकअप लुक जो है क्रिएट किया है। बिल्कुल भी मैं ऐसा नहीं कह रही हूँ कि एग्जैक्टली surbhi jyoti जैसा है या फिर मैं surbhi jyoti जैसा दिखने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं कर रही हूँ। ये सिर्फ मैंने फ़न वे में लुक क्रिएट किया है और कहीं ना कहीं शायद आप भी अगर मेकअप नया नया सीख रहे हैं तो आपके लिए I am sure ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी। सबसे पहले मैंने मेरा चेहरा बिल्कुल साफ़ करने के बाद, फेस वॉश करने के बाद लुक गॉर्जियस प्राइमर लिया है। ये जो प्राइमर है ये एक हैंडमेड प्रोडक्ट है। सभी जो प्रोडक्ट्स इस वीडियो में मैं इस्तेमाल करूँगी वो बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल, अल्ट्रा अफोर्डेबल ब्रांड्स में इस्तेमाल करने वाली हूँ और सभी आपको वीडियो के नीचे गए डिस्क्रिप्शन में लिखे गए व्हाट्सएप नंबर पर ऑर्डर करने पर मिल सकते हैं। उस व्हाट्सएप पर आप मैसेज करके अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। अपना सिंपल प्राइमर लगाने के बाद, जिसमें मॉइस्चराइज़र, टोनर सब कुछ था, उसके बाद में स्टोर बॉट प्राइमर जो कि मार्स का silicone gel based kind of water gel based primer है, वो अपने चेहरे पर लगा रही हूँ। इससे मेरा मेकअप जो है वो बहुत ही अच्छे से स्मूथली होगा, साथ ही साथ मेकअप लंबे समय के लिए टिका रहेगा। प्राइमर लगाने के बाद पाँच मिनट के लिए मुझे प्राइमर को अपने फेस पर लगा रहने देना है और उसके बाद इतने में मैं अपना ब्यूटी ब्लेंडर जो है वो पानी में डाल करके निचोड़ करके तैयार कर लूँगी। ब्यूटी ब्लेंडर पर वीडियो अलग से मेरे चैनल पर है। और अब अपने जहाँ पर भी डार्क सर्कल्स हैं मेरे फेस पर, लाइक डार्क एरियाज़ हैं, आंखों के नीचे काले घेरे हैं या फिर कहीं पर अगर पिगमेंटेशन है जैसे कि मेरे माउथ के अराउंड हल्की सी रहती है, वहाँ पर मैं कंसीलर लगा रही हूँ। आप चाहें तो आप ऑरेंज करेक्टर या येलो करेक्टर लगा सकते हैं अगर आपको डार्कनेस बहुत ज़्यादा है, बट हल्के फुल्के कंसीलिंग के लिए आप कंसीलर की मदद से छुपा सकते हैं जो भी झाइयाँ वगैरह कुछ ऐसे हिस्से अगर आपके चेहरे पर हैं तो। ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी जहाँ जहाँ पर जिस जिस एरिया पर मैंने कंसीलर को लगाया है। ब्यूटी ब्लेंडर को डैबिंग मोशन में, बाउंसिंग मोशन में मैं चला रही हूँ। ये मियॉन का ब्यूटी ब्लेंडर है, डेंस है और अच्छी क्वालिटी का है। पानी में भिगोने के बाद अच्छे से वेट होके फूलता भी है। इसके बाद अब जो मैं फाउंडेशन ले रही हूँ वो भी स्विस ब्यूटी का फाउंडेशन है, स्विस ब्यूटी का मूज़ है ये। पहले जो मैंने कंसीलर लिया था वो स्विस ब्यूटी का ड्यूअल स्टिक कंसीलर था। ये बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा वेलवेटी फाउंडेशन है। अगर आपने मेबलिन का ड्रीम टच साटन फाउंडेशन इस्तेमाल किया है तो थोड़ा सा उससे सिमिलर है, बट कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर प्राइमर भी ऑलरेडी होता है, तो अगर आप अगर कभी प्राइमर नहीं लगाते, सिर्फ ये फाउंडेशन लगाते तो भी ये सफिशिएंट रहता है। और ये फाउंडेशन मीडियम कवरेज देता है। इसको मैं अपने चेहरे पर, नेक एरिया पर अच्छे से डॉट कर रही हूँ और इसके बाद अपने ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से बाउंसिंग मोशन में मैं अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ।
आपको अंदाजे से दो पंप्स फाउंडेशन लेना होता है या दो मटर के दाने जितना, या फिर अगर आप ज़्यादा कवरेज चाहते हैं तो आप थोड़ा सा फाउंडेशन और ले सकते हैं, लेकिन फिर फाउंडेशन केकी भी हो सकता है, तो इसलिए बेस्ट रहता है कि थोड़ा सा फाउंडेशन ले करके अच्छे से चेहरे पर लगा दें, क्योंकि हमने कंसीलर्स भी लगाने हैं तो हम नहीं चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स केक अप हो जाए, तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में सब प्रोडक्ट्स आप लेंगे तो आपका मेकअप का फिनिश जो आएगा वो बहुत ही नेचुरल आएगा। अब ये सेम स्विस ब्यूटी का कंसीलर स्टिक ड्यूअल कंसीलर मैं ले रही हूँ, जो मैंने पहले दिखाया था फाउंडेशन लगाने के, तब मैंने लिक्विड साइड लगाई थी और अभी इसकी दूसरी साइड जहाँ पर स्टिक है अब मैं स्टिक वाली साइड लगा रही हूँ। स्टिक हाई कवरेज देता है, लिक्विड वाला थोड़ा कम कवरेज देता है। और अब मेरे को ज़्यादा कवरेज चाहिए और थोड़ा सा हाईलाइटिंग चाहिए अपने चेहरे पर, जहाँ जहाँ पर भी लाइट फॉल करती है मैट हाईलाइटिंग के लिए, वहाँ पर मैं इस स्टिक को लगा रही हूँ ताकि ये जो चेहरे के हिस्से हैं ये अच्छे से उभर करके आए और चेहरा स्कल्प्टेड वाला लुक दे और मॉडल लाइक इफ़ेक्ट जो है वो आ जाए। तो अब जहाँ जहाँ पर मैंने कंसीलर लगाया वहाँ वहाँ पर मैं ब्लेंड कर रही हूँ, जैसे कि आँखों के नीचे, माउथ के अराउंड, आईलिड्स के ऊपर आई शेडो के लिए प्राइम अप किया है, नाक की सिधाई में बीच में बिल्कुल ब्रिज ऑफ नोज़ पर, फॉरहेड के बीच में, माथे के बीच में, और अपना जो फेस का नीचे का हिस्सा है वहाँ पर मैंने लगाया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ब्यूटी ब्लेंडर को बाउंसिंग मोशन में जहाँ जहाँ पर कंसीलर लगाया है वहाँ वहाँ पर चलाना है। चेहरा जो है हाईलाइट होकर के उभर कर के आएगा। अब हमें इसे जल्दी से जल्दी सेट करना है ताकि क्रीजिंग ना हो, लाइंस ना बने कंसीलर्स की। इसके लिए मैंने यहाँ पर स्टील पेरिस का कॉम्पैक्ट लिया है जिसमें एस पी एफ ट्वेंटी सिक्स भी है और इसे मैं फैला फैला कर नहीं लगा रही हूँ, प्रेस करके लगा रही हूँ अंडर आई एरियाज़ में सबसे पहले, फिर आईलिड्स पर, ताकि ये वाले एरियाज़ पर बिल्कुल क्रीजिंग ना हो, क्योंकि यही वो एरियाज़ हैं जहाँ क्रीजिंग होती है। फिर जहाँ जहाँ पर मुझे ज़्यादा पसीना आता है वहाँ मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लगा रही हूँ, जैसे कि आ, मेरे माउथ के अराउंड ज़्यादा आता है, नोज़ पर ज़्यादा आता है और फॉरहेड के बीच में आता है टी जोन पर, तो वहाँ पर मैं ज़्यादा कॉम्पैक्ट लगाऊंगी और बाकी जो हल्का फुल्का पफ पर बचेगा वो बाकी के अपने चेहरे पर लगा लूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ पर मिस क्लेयर की ब्राउन आईब्रो पेंसिल ली है जिसके कैप पर ब्रश आता है। सबसे पहले मैं अपने आईब्रो हेयर को ब्रश से कॉम कर रही हूँ। मेरे आईब्रो हेयर जो है वो बहुत ही लाइट है, थायराइड होने की वजह से आईब्रो हेयर कम हो जाते हैं, बॉडी हेयर लॉस हो जाता है कुछ लोगों को, तो ये कारण है उसका, अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हैं तो। और बाकी उसके बाद मैं अपने मिस क्लेयर के ब्राउन आईब्रो पेंसिल से धीरे धीरे लाइंस बना करके अपनी आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। जो आईब्रो हेयर है उनके ऊपर भी हल्के हल्के हाथ से चला रही हूँ ताकि वो भी थोड़े कलर्ड हो जाएं और थोड़ा सा डार्क इफेक्ट आए। अगर आपकी बहुत ब्लैक और थिक आईब्रोज़ हैं आप हल्का सा लाइट ब्राउन आईब्रो पेंसिल ज़रा सा लगा सकते हैं। Brown matte eye shadow powder से भी आईब्रोज़ को फिल कर सकते हैं आप।
तब बहुत ज़्यादा ब्लैक आईब्रो पेंसिल ना यूज़ करें। और अगर आपकी लाइट आईब्रोज़ हैं तो आप ब्लैक आईब्रो पेंसिल और डार्क ब्राउन आईब्रो पेंसिल दोनों ही इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैंने matte look velvet matte eye shadow palette लिया है, जो कि पूरा मैट आई शेडो पैलेट है। इसमें मैंने पीच और लाइट ब्राउन शेड लिए हैं, दोनों को मिक्स किया है बिकॉज़ हम यहाँ पर सिंपल सा आई मेकअप क्रिएट करेंगे। हम इसमें बहुत ज़्यादा स्टेप्स और बहुत मुश्किलें नहीं करने वाले हैं। हम सिंपली उसको आउटर वी में लगा करके अपना जो आईलिड का ट्रांजिशन लाइन होता है, जहाँ से आईलिड हमारे स्टार्ट होने वाले होते हैं, आईब्रोज के बाद आईब्रो बोन के नीचे की तरफ से जो गोलाई आती है आईलिड्स पर, वहाँ पर हम इसको लगाएंगे। उसके लिए आप अपना कोई भी थोड़ा सॉफ्ट वाला eye shadow brush, fluffy brush या फिर थिन ब्रश इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं फ्लैट आई शेडो ब्रश लूँगी, जो simple main eye shadow brush होता है, और इस स्विस ब्यूटी का बहुत ही अच्छा iconic baked eye shadow palette मैं ले रही हूँ। इसमें से लाइट ब्रॉन्ज शेड मैंने लिया है और इसको मैं अपने आईलिड्स पर पैक करके लगाऊंगी। इसको मैं एकदम से फैलाऊंगी नहीं, इसको मैं हल्का हल्का पैक करूँगी आई शेडो ब्रश की मदद से, जिससे क्या होगा, पिगमेंटेशन जो है वो बहुत ही अच्छे से मिलेगा। एकदम से पूरे आईलिड पर मैं नहीं लगा रही हूँ, मुझे आईलिड्स पूरे इससे कवर करने हैं, लेकिन धीरे धीरे करके मैंने तीन बार आई शेडो उठा करके step by step किया है ताकि अच्छे से आई शेडो जो है वो पैक हो जाए, नीट इफेक्ट आए। और जो आउटर वी है वहाँ पर मैं आईलाइनर की तरह से लाइन बना करके इसको अच्छे से डिफाइन भी कर रही हूँ, बिकॉज आउटर वी में मुझे थोड़ा सा अच्छे से डार्कनेस चाहिए। आईलिड्स की आउटर वी में आप देखेंगे कि इससे डेप्थ अच्छे से आ गया है और थोड़ा सा वी जो है ये डिफाइंड रखना है। अगर आपका आई शेडो से ही डिफाइंड हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप थोड़ा सा फिंगर से भी बाकी का नीचे का एरिया क्लीन कर सकते हैं और फिर अपने थिन ब्रश को लेकर के लाइन बना सकते हैं। surbhi jyoti का जो आई शेडो है वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं आउटर वी में डिफाइंड रहता है, बट ओवरऑल बहुत ही सटल रहता है, पूरे आईलिड्स पर सेम सही शेड रहता है, बस आउटर वी डिफाइंड रहते हैं तो इसलिए उसको डिफाइन किया है। बट उसको कहीं ना कहीं हमें सॉफ्टन अप करने की ज़रूरत है, तो मैंने फ्लफ़ी आई शेडो ब्रश ले करके उसे आउटर वी में और साथ के साथ ट्रांजिशन लाइन पर गोल गोल घुमा करके थोड़ा सा सॉफ्ट किया है। इसके बाद मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का जेल काजल। आप इस पर्पज़ के लिए अपना जेल आईलाइनर भी ले सकते हैं या फिर सिंपल काजल जो आपका ज़्यादा स्मज ना होता हो, बिकॉज़ हमें लोअर लैश लाइन पर लोअर वाटर लाइन में लगाना है, आंखों के अंदर की तरफ काजल भरते हैं जैसे, वहाँ काजल लगाना है और थोड़ा सा लैश लाइन पर भी लगाना है। अच्छा सा डीप ब्लैक इफेक्ट हमें चाहिए है। और इसके बाद हमें अपर वाटर लाइन में भी लगाना है, आंखों के अंदर की तरफ ऊपर की जो लाइन होती है टाइट लाइन करना है हमें, यानी कि टाइट लाइनिंग कर रहे हैं हम आईज़ को, जिससे कि आईज़ बहुत ही ब्लैक और डिफाइंड लगेंगी। इसके बाद इनर कॉर्नर से स्टार्ट करते हुए जेल काजल को आपको अपनी अपर लैश लाइन पर लगाना है। कोई भी आप ऐसा काजल इस्तेमाल करें जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम स्मज ना हो बट हल्का सा सॉफ्ट हो, ताकि हम उसको अच्छे से स्मज कर पाएँ। और मेरा थोड़ा सा इनर कॉर्नर में आप देखेंगे एक्स्ट्रा लग गया है, तो ये मैं अपनी क्यू टिप से या फिर ईयरबड से या फिर अपनी छोटी फिंगर से क्लीन कर लूँगी।
और मेरे को हल्की सी बिल्कुल छोटी सी विंग बनानी है, ज़्यादा बड़ी विंग नहीं बनानी है। काजल लगाते लगाते नीचे वाली लोअर लैश लाइन से एक हल्का सा विंग टाइप ऊपर की तरफ निकल रहा है। और इसके बाद अपना सिंपल आई शेडो ब्रश जिससे मैंने आई शेडो लगाया है उसी से मैं इसको स्मज कर रही हूँ। मैं हल्का हल्का अपने आई शेडो ब्रश को काजल के ऊपर फेर रही हूँ, जिससे काजल का कलर जो है थोड़ा सा लाइट हो जाएगा और स्मोक्ड आउट इफेक्ट आएगा इससे। और थोड़ा सा आई शेडो का कलर भी काजल था ब्रश पे तो काजल पे वो भी लग जाएगा। तो एक हल्का सा वॉश आउट ब्लैक ऐसा स्मोकी सा लुक आएगा, ज़्यादा अलग से डिफाइंड लाइन नहीं दिखाई देगी। अब आई मेकअप बाकी का मैं बाद में करूँगी। अभी मैंने अपना कॉन्टोर पाउडर लिया है। हमने क्रीम कॉन्टोरिंग नहीं किया, हम चाहते तो वो भी कर सकते थे लाइट सी, फिर हम इसको स्किप कर सकते थे, बट यहाँ पर मैं स्लाइट कॉन्टोरिंग करूँगी। बिल्कुल भी चेहरे पर अलग अलग से हमें लाइंस बहुत ज़्यादा विजिबल नहीं दिखानी है, क्योंकि आप देखेंगे कि मैंने आपको पूरा लाइन का सिस्टम दिखाया है, ईयर के स्टार्ट होने से लेकर के आईज़ जहाँ पर एंड होती है वहाँ पर नीचे को लिप्स के पास में आपको अपनी कॉन्टोर लाइन एंड करनी है। तो उस तरह से आप कॉन्टोरिंग अगर करेंगे तो बहुत ही नेचुरल सा स्कल्प्टेड लुक आएगा। और साथ ही साथ जहाँ पर आपकी डबल चिन है, अगर डबल चिन नहीं भी आपका फेस जहाँ पर एंड हो रहा है वहाँ पर आप अपना कॉन्टोर पाउडर लगाएंगे जहाँ पे आपका नेक और फेस जो है वो मिलता है, ताकि आपका फेस अलग से डिफाइंड लगे। इससे बहुत ही ज़्यादा स्कल्प्टेड लुक आएगा। आप दोनों साइड्स में डिफरेंस क्लियरली देख सकते हैं। और साथ के साथ मैं अपना फॉरहेड पे बिल्कुल ऊपर की तरफ थोड़ा सा बचा खुचा कॉन्टोर पाउडर है जो ब्रश पे वो भी लगा दूंगी, जिससे कि फॉरहेड थोड़ा सा छोटा दिखाई देगा। अगर आपका फॉरहेड ऑलरेडी बहुत छोटा है तो आपको फॉरहेड पर कॉन्टोरिंग करने की आज सच कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैं इसी ब्रश से चाहूँ तो हल्का सा नोज़ के साइड्स में कॉन्टोरिंग कर सकती हूँ, या तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आप फ्लैट थिन ब्रश ले लें, चाहे तो आप सिंपल कोई क्लीन आई शेडो ब्रश भी ले सकते हैं और उससे अपना कॉन्टोर पाउडर पर लगा करके ऐसे इस तरह से नोज़ के ब्रिज के साइड्स में हल्की सी पतली सी लाइन बना सकते हैं और उसके बाद आप फिंगर से उसको वहीं वहीं पर ब्लेंड कर सकते हैं। इससे थोड़ा ज़्यादा नोज़ कॉन्टोरिंग का डिफाइंड लुक आएगा और आपकी नोज़ का आकार जो है वो खिल करके उभर करके सुंदर सा आएगा। इसी तरह से आपको अपने चेहरे के दोनों साइड्स पर कॉन्टोरिंग करनी है, चाहे आपको वीडियो में कोई एक साइड दिखाए चाहे दोनों साइड दिखाए, बट आपको ऑब्वियसली दोनों साइड कॉन्टोरिंग करनी होगी। इसी तरह से मैं अपने दूसरे चेहरे की साइड में भी डबल चिन वाले एरिया पर कॉन्टोर पाउडर लगा रही हूँ। कॉन्टोर पाउडर जो है वो ब्राउन ग्रेश अंडरटोन वाला है मेरे पास, जो कि मेरे चेहरे से तीन चार शेड्स डार्क कलर का है। आप अपने चेहरे से तीन चार शेड्स डार्क कलर का ले सकते हैं। अब इसके बाद मैंने मैटलुक वेलवेट मैट आई शेडो से ये पिंकी सा ब्लश लिया है। surbhi jyoti का ब्लश जो है वो बहुत ही प्यारा सा प्रोमिनेंट दिखता है और वो रेडिश पिंक सुंदर सा कलर आता है। तो उसी तरह से मैं भी ब्लश अपनी कॉन्टोर लाइन के ऊपर को लगा रही हूँ। हल्का सा फिर मैं स्माइल करके भी लगाऊंगी। कॉन्टोर लाइन से जस्ट ऊपर हमें अपना ब्लश लाइन लगाना है।
ब्लश हमेशा हल्का सा लगाना चाहिए। अभी वही मिस रोज़ का पैलेट मैंने लिया जिसका मैं कॉन्टोर पाउडर यूज़ कर रही थी। अब उसी में से मैं उसका हाइलाइटर पैलेट यूज़ कर रही थी। बहुत ही सस्ता और अच्छी क्वालिटी का पैलेट है और इसको मैं अपनी ब्रिज ऑफ नोज़ पे लगा रही हूँ। देन जो मेरी चीक बोन्स है, यानी कि ब्लश के ऊपर एक हड्डी आपको फील होएगी जहाँ पर हमने ब्लश लगाया उसके ऊपर की तरफ या आंखों के नीचे थोड़ा हड्डी फील होएगी, वहाँ पर हमें हाइलाइटर लगाना है बिकॉज वहाँ लाइट फॉल करती है और वो चेहरा का हिस्सा जो है वो चमकता है। तो हाइलाइटर लगाने से वो और अच्छे से चमकेगा और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगा। बहुत ज़्यादा हाइलाइटर नहीं लगाना है बिकॉज हमें नेचुरल ग्लो चाहिए। अब मैंने फेक आई लैशेज़ लगाया है एक आई पर और एक आई पर नहीं लगाया, तो उससे आपको डिफरेंस दिख जाएगा। एंड इसके बाद मैं मैकलुक फॉल्सीज मस्कारा लगा रही हूँ। अपनी ओरिजिनल आई लैशेज़ और फेक आई लैशेज़ उससे क्या होता है कंबाइन हो जाती हैं। ऊपर की तरफ भी मैंने लगाया है और आंखों में नीचे की तरफ नीचे वाले आई लैशेज़ पर भी मैं हल्का सा मस्कारा लगा रही हूँ। दोनों आंखों में फ़र्क देखिए आप, जिसमें मस्कारा लगाया और जिसमें मैंने मस्कारा नहीं लगाया है। तो मस्कारा लगाने से आंखें बहुत ही खिलकर उभर कर आती हैं। मेकअप पूरा हो गया है। अब थोड़ा सा दूर रख के अपना मेकअप फिक्सिंग स्प्रे जो है मैं वो स्प्रे कर रही हूँ और इसको मैं एक मिनट के लिए सूखने दूँगी। ये सूख जाएगा, इससे मेरा मेकअप सेट हो जाएगा, लंबे समय तक टिका रहेगा। ब्यूटीफुल सा सॉफ्ट पिंक हमें लिपस्टिक का चाहिए, बहुत ही ज़्यादा लाइट भी ना हो, बहुत ज़्यादा डार्क भी ना हो, थोड़ा नेचुरल सटल सा और एकदम से मैट फिनिश चाहिए। तो या तो वो लिक्विड लिपस्टिक से आएगा और उससे भी बेटर एम एन किस प्रूफ की लिपस्टिक से आएगा जो कि फिनिश लिक्विड लिपस्टिक का देता है, बट है वो क्रेयॉन। इससे बहुत ही अलग सा सुंदर सा हाई एंड इफेक्ट आता है लिप्स पे, जबकि बहुत ही सस्ती लिपस्टिक है। ये शेड नंबर सिक्सटीन में मैं यूज़ कर रही हूँ। ये आपको कहीं पर भी ईजिली एटी रुपीज़ से वन फिफ्टी रुपीज़ के बीच में मिल जाएगी। मेरा इंस्टाग्राम का स्टोर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहाँ से सभी प्रोडक्ट्स आपको अच्छे अफोर्डेबल प्राइसेस में मिल जाएंगे। आप वहाँ से ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। ये मेकअप लुक अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और वीडियोस देखते रहने के लिए। Thank you so much for watching. अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा।